सोलह से तीस साल की एज ऐसी होती है जिसमें हम जैसा चाहें खुद को घुमा सकते हैं, खुद को लड़की या लड़के के पीछे पीछे घुमा सकते हैं, खुद को नई नई आदतों से रूबरू करवा सकते हैं, अच्छे बुरे हर कदम पर चल सकते हैं, मतलब जो चाहे जैसी चाहे वैसी ज़िंदगी बना सकते हैं। बस बात यह है कि आप खुद को किस रास्ते पर ले जाना चाहते हैं। अब जैसे एक लड़का था, उम्र होगी लगभग चौदह पंद्रह साल। अब वो बंदा पहले काफ़ी डरपोक सा था, मतलब घर वाले काफ़ी पागल पागल बोलते, उसे मारते और स्कूल की भी टेंशन। अपने दोस्तों में भी उसका कुछ ज़्यादा रुतबा नहीं था, कोई उसे कुछ ज़्यादा पूछता नहीं था, मगर वो फिर भी अपने दोस्तों के साथ घूमता फिरता रहता। फिर यार इस एज में ऐसा होता है कि आपको हर एक चीज़ का कुछ अलग ही नया एक्सपीरियंस होने लगता है। मतलब बारिश के भीगने से धूप की रोशनी को भी आप इस तरह से फील करते हो जैसे कुछ नया एहसास हो। इसके साथ भी ऐसा ही था। ये बंदा अपने दोस्तों के साथ घूमता फिरता तो उसके दोस्त कुछ गलत चीज़ें करने लगे थे, जैसे सिगरेट पीना, ड्रिंक करना। अब पहले तो ये बहुत डरपोक किस्म का था, पर जैसे जैसे ये भी छुप छुप कर ड्रिंक वगैरह करने लगा तो इसका भी हौसला बढ़ने लगा। अब इसके दोस्त भी इसे बुलाने लगे क्योंकि उन्हें भी कंपनी मिल जाती थी और इसे लगता था कि भाई अब तो सब मेरी पूछ कर रहे हैं। फिर धीरे धीरे जैसे बड़े होने लगा, इसकी लाइफ और ज्यादा हेल होने लगी। अब जब तक जिम्मेदारियां नहीं थी तब तक तो नशे वगैरह में घूमना ठीक था, मगर जब जिम्मेदारियां बढ़ी तो जो इसके दोस्त थे जिनके साथ ये ड्रिंक वगैरह करता था, उन्होंने भी मिलना कम कर दिया। सब अपने अपने घरों को देखने लगे। सब या तो छोटा मोटा काम करते या छोटी मोटी दुकान से पेट भरने की कोशिश करते। इसको तब समझ में आया कि वो पूछ जो बचपन में हुआ करती थी, जो सिर्फ बातों बातों से बोल देते थे कि भाई तू तो बहुत पी लेता है, तेरी कैपेसिटी तो बहुत ज्यादा है, तू तो बड़ा सही बंदा है, वो पूछ लाइफ की असली पूछ से कि तुम क्या करते हो, क्या बनना है, कितना कमा लेते हो, इसके तो आगे पीछे भी नहीं थी। अब इसने ठान लिया था कि यार बाकी लोगों की तरह सिर्फ छोटा मोटा काम करके जिंदगी बसर तो होगी नहीं, और अगर जिंदगी में कुछ करना है तो अभी की जिंदगी को ऐसे जीना पड़ेगा जैसे गर्म भट्टी में सोना तप कर निखरता है। इसने सबको छोड़ा, हर किसी से मिलना, बहुत ज्यादा बाहर घूमना, बहुत ज्यादा बुरी आदतों के साथ जीना, सब कुछ बदलने के ऊपर फोकस किया। सबसे पहले तो इसने अपनी आदतों पर काम किया। असलियत में आपको अगर कुछ करना है तो वो तभी होगा जब आप उस काम की नॉलेज लेंगे। इसने भी ज्ञान ढूंढना शुरू किया। इसने अपने अपने ही एरिया में छोटे मोटे बिजनेस शुरू करने की बात सोची और उसी को आगे ले जाने के लिए पूरा दिमाग लगाने लगा। पूरा दिमाग लगाकर उसको बारीकी से जानना, बहुत मेहनत से एक एक सीढ़ी को चढ़ना इसने शुरू किया। वो लोग जो इसे सुधारना चाहते थे, जो सच में चाहते थे कि ये कुछ करे, उनसे मिलना और उनसे रिलेशनशिप को अच्छा बनाना, बॉन्ड बनाना शुरू किया। उनके साथ रहने से इसका बुरी आदतों से हाथ छूटने लगा। वो लोग इसे वो सब याद आने ही नहीं देते थे कि ये फिर से बुरी आदतों के दलदल में गिर सके। इसने उनसे पावर ली और उनसे बहुत दिल से बोला कि मुझे सुधारने में मेरी मदद कर दो।
उन लोगों ने इसे सिर्फ सहारा दिया और इसने खुद को ऐसी पावर दी कि दो सालों के अंदर अंदर इसके पूरे खानदान और इसके मोहल्ले में इसके काम के और इसके नाम के चर्चे होने लगे। तो भाई बात यह है कि खुद को बहुत ज्यादा गिरने मत दो, आपकी असली पावर आपकी सोच है। लोग आपको आपकी कैपेसिटी से नहीं जानते, लोग आपको आपके इस रुतबे से नहीं जानते कि भाई कितना पीते हैं, कितना उड़ाते हैं, बल्कि आप काम क्या करते हैं, लाइफ किस तरह से जीते हैं, आपकी थिंकिंग क्या है, इन सब से आपकी इज्जत बढ़ती है। तो जो एडवाइस पंद्रह से तीस साल के लोगों के लिए बनी है वो ये है कि आपको अपने ज्ञान पर सबसे ज्यादा काम करना चाहिए। सिर्फ स्कूल या इंस्टीट्यूट में जो आपको सिखाया जा रहा है उतना ही काफी नहीं है, बल्कि आपको बाकी लोगों से भी बात करनी चाहिए, वो काम क्या करते हैं, किस तरह से उनका काम चलता है, लाइफ में और क्या क्या चीजें हैं। ऐसी बहुत सी नॉलेज आपको होनी चाहिए। सिर्फ किताबी बातें ही काफी नहीं होती, बल्कि किताबों के साथ साथ लाइफ की डीपली नॉलेज भी आपके लिए बहुत जरूरी है। इसके बाद है आप चाहे जॉब करो या बिजनेस, लेकिन उसमें अपने आप को इस तरह से झोंक दो कि भाई जिस स्टेज पर, जिस लेवल पर आप अभी इस टाइम हो, अगले साल इससे ऊपर का लेवल आप जरूर अचीव करो। आपकी खुद की सोच और आपका कॉन्फिडेंस इतना हाई लेवल होना चाहिए कि आपकी जिंदगी को पूरी तरह बदलने का दम रखे। मैं क्या कर सकता हूं, मैं पता नहीं कर पाऊंगा या नहीं, ये सब सोचकर खुद को कमजोर मत बनाओ। आप जो करोगे वो दो सौ परसेंट सही होगा और नहीं भी हुआ तो उसे बना देंगे, ये एटीट्यूड आपका होना चाहिए। और इसके बाद अपने पास और साथ रखो वो लोग जिन्हें आप में वाकई कुछ कर दिखाने की काबिलियत नजर आती है। कभी मन डोलने लगे तो बात करके देखना इन लोगों से, ये फिर से आपके अंदर जिंदगी को जीने का ऐसा आत्मविश्वास भर देंगे कि आपको लगने लगेगा कि आप सिर्फ यूं ही पैदा नहीं हुए, ये जिंदगी आपको वाकई कुछ कर दिखाने के लिए मिली है। दोस्तों अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं या स्कूल और कॉलेज में हैं, तो मैंने खबरी ऐप पर स्टूडेंट के लिए कुछ खास अपलोड किया है जिसे सुनकर आपको खुद में बहुत पावर फील होगी और आप पढ़ाई को बहुत जल्दी याद कर पाएंगे। खबरी ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उसे सुनना ना भूलें। इसके साथ ही वीडियो को लाइक करो, comment करके मुझे जरूर बताओ कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। इसके साथ ही अगर आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पर नहीं जुड़े तो प्लीज यार अभी जुड़ो, वहां मैं बहुत सारी चीजें अपडेट करता रहता हूं जो मुझे यकीन है कि आपको जरूर पसंद आएगी। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।